हेलो दोस्तों, आपका मेरे चैनल में एक बार फिर से वेलकम है और आज हम बात करेंगे Moss Rose के बारे में। Moss Rose दोस्तों बहुत अच्छे फूलों वाला एक पौधा है, आप देख सकते हो और आपने भी लगाया होगा। इसमें दो रंग बहुत ज़्यादा कॉमन मिल जाते हैं सभी जगह पे, जो है गुलाबी और जो सफ़ेद रंग होता है, और दूसरे जो कुछ कलर्स हैं हाइब्रिड रहते हैं या फिर न्यू कलर्स रहते हैं वो मैंने ऐड किए हैं और सभी बहुत ज़्यादा फूल देते हैं। सुबह से लेकर शाम तक दोस्तों इनके फूल एक दिन के लिए खिलते हैं और फूलों की जो संख्या है वो अनगिनत रहती है, बहुत ज़्यादा फूल खिलते हैं। अगर आपके पौधे पे फूल नहीं आ रहे हैं तो आपके लिए मैं ये वीडियो लेकर आया हूँ। इसमें मैं आपके साथ fertiliser शेयर करूँगा जो आप अपने पौधे में डाल सकते हो और आपके पौधे पे भी फूल आने शुरू हो जाएंगे। यहाँ पे मैंने कुछ अलग-अलग रंग लगाए हैं जो मैंने अलग-अलग पॉट्स में लगाए हैं और ये आपको रंग गार्डन दोस्त से भी मिल सकते हैं। मैंने उनसे भी लिए थे कुछ कलर्स, पर अभी पता नहीं है मुझे होंगे या नहीं, पर आप चेक कर सकते हैं। और ये सभी जो फ्लावरिंग प्लांट्स हैं, जो Moss Rose है, ये बहुत हार्डी प्लांट्स रहते हैं। धूप में इसको मैंने पूरी रखा हुआ है और धूप के अलावा ये आपको फूल नहीं देंगे, इसीलिए अगर आपके यहाँ पे ग्रीन नेट है या फिर ऐसा कोई जगह है जहाँ पे धूप अच्छे से नहीं आती है तो ये पौधे से फूल आपको नहीं मिलेंगे। तो पहले आपको इसकी जगह चेंज करनी होगी और उसके बाद हम fertiliser की बात करते हैं। हमारा दोस्तों जो fertiliser है ये आप देख सकते हो, ये है हमारे पास ह्यूमिक एसिड। ह्यूमिक एसिड दोस्तों क्या रहता है कि ये एक तरह का आप मान सकते हैं fertiliser या फिर सॉइल जो हमारी मिट्टी होती है उसमें अगर न्यूट्रिशन अच्छे से आपके पौधे को नहीं पहुंच रहा है, मान लीजिए आपके पास सैंडी सॉइल है, रेतीली मिट्टी है, उसमें आप जो भी खाद वगैरह डालते हो उसका असर अच्छे से पौधे में नहीं जा रहा है, क्योंकि जब भी आप पानी डालोगे वो सभी नीचे से बाहर आ जाएगा। तो इसके लिए मिट्टी की जैसे क्वालिटी को बढ़िया करने के लिए, साथ में पौधे की जड़ों को ज़्यादा से ज़्यादा न्यूट्रिशन दिलाने के लिए हम ह्यूमिक एसिड का प्रयोग करते हैं। ये दोस्तों जो हमारे पास पुरानी मिट्टी होती है उसमें न्यूट्रिशन काफ़ी बार अच्छे से पौधे को नहीं मिल पाता, उसमें कंटेंट ज़्यादा अच्छा करने के लिए जैसे हमारे मेजर न्यूट्रिएंट्स रहते हैं पौधे के लिए नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम, उनको बढ़ाने के लिए हम इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो ह्यूमिक एसिड आप कह सकते हैं एक तरह का fertiliser है जो पौधे की जड़ों को ज़्यादा से ज़्यादा न्यूट्रिशन दिलाने में हमारी मदद करता है। हमने क्या किया है दोस्तों, यहाँ पे मैंने चार से पाँच ग्राम लिया है जो ह्यूमिक एसिड है और इसको छः से आठ लीटर पानी में अच्छे तरीके से मिक्स किया है। इसका दोस्तों जो रंग होता है बिल्कुल काला हो जाता है जब आप इसको डालोगे मिट्टी में, सॉरी जो पानी में, और इसका जो fertiliser है एक तरह का लिक्विड fertiliser बनता है। आपने क्या करना है, जैसे आप देख सकते हो मेरे पास ये एक मग है और ये एक लीटर का होगा और एक लीटर का आपने आठ इंच के गमले में, जैसे आप पाँच से छः गमलों में डाल सकते हो जो एक लीटर ह्यूमिक एसिड है। थोड़ा थोड़ा सा दोस्तों आपने डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। ज़्यादा डाला मैंने कभी है भी नहीं, पर फिर भी आपको मैं बताऊंगा कि आप डालिएगा भी मत, क्योंकि उसके कारण आपका पौधा ख़राब भी हो सकता है या फिर नॉर्मली ग्रो भी कर सकता है। पर हमेशा मैंने थोड़ा सा ही डाला, जैसे आप कह सकते हैं टू हंड्रेड एम एल के आसपास मैंने पाँच जो गमलों को दिया है एक लीटर जो हमारे पास ह्यूमिक एसिड है। ऐसे दोस्तों आपके पौधे की जो ग्रोथ है वो भी अच्छी होगी और इसमें फूल भी अच्छे से आएंगे। न्यूट्रिशन दोस्तों जैसे आप काफ़ी बार बोलते हैं मुझे कि हमने खाद भी दी है, सब कुछ दिया है, सब कुछ करके हमने देख लिया, फिर भी पौधा अच्छे से ग्रो नहीं हो रहा, तो ये एक आप कह सकते हैं कि आप प्रयोग करके देखें, अगर आपको कोई फ़र्क लग रहा है तो आपके पौधे ज़रूर ग्रो करेंगे और इनमें फूल भी अच्छे से आएंगे। ये दोस्तों आप हर एक 20 दिन बाद अपने पौधे में प्रयोग कर सकते हो, इसके साथ आपको बहुत बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। अभी दोस्तों जो दूसरी चीज़ है जो मैं अपने पौधे पे हर एक 20 दिनों बाद करता हूँ, सॉरी 2 महीनों बाद करता हूँ, ये वाली जो चीज़ है यह है प्रूनिंग। प्रूनिंग दोस्तों क्या होता है, हमारा जो पौधा होता है जब फूल देता है, आप मान लीजिए उसने एक महीना या डेढ़ महीना ज़्यादा से ज़्यादा आपको फूल दिए, तो एक स्टेज ऐसी आती है कि वो फूल देना बंद कर देता है, उसके पत्ते पीले होने शुरू हो जाते हैं। तो उस वक्त आपने कुछ भी नहीं सोचना, आपने सिंपली क्या करना है, प्रूनिंग कर देनी है पौधे की, जो हार्ड प्रूनिंग होती है अच्छे से इसकी ब्रांचेस को काट देना है। इसके साथ दोस्तों अगर आपके पौधे में कोई पीलापन है या फिर आपका पौधा अच्छे से ग्रो नहीं हो रहा, उसकी जो नई वेजिटेटिव ग्रोथ आएगी वो बहुत ज़्यादा अच्छी हरी भरी आएगी और उसमें नए नए कलियाँ भी आएंगी। तो आपका पौधा दोबारा से वैसा ही दिखने लगेगा जैसा आपने पहले आप देखा था, जिसमें फूल बहुत अच्छे आते थे। तो ये दोस्तों मैं Portulaca में Moss Rose में जो भी मेरे पास पौधा है मैं हमेशा 2 महीने में एक बार ज़रूर करता हूँ, जिसके साथ इसकी जो ग्रोथ है फ्रेश रहती है। और एक सीज़न में 3 बार तो आपको कम से कम करना पड़ेगा अगर आप अच्छे पौधे पे जो फूल चाहते हो। अगर आपके पौधे पहले से ही ग्रीन है, फूल अच्छे दे रहे हैं, तो आपको करने की ज़रूरत नहीं है। और अगर आपके पौधे पे फूल नहीं आ रहे हैं, जैसे आप मान सकते हो मेरा ये एक ही पौधा था और इसके ऊपर मैंने प्रूनिंग कर दी और बाद में हम वही ह्यूमिक एसिड का fertiliser इनमें दे सकते हैं। तो ये दोस्तों छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी Moss Rose के ऊपर जो आपको मैं देना चाहता था। मैं जब भी सुबह आता हूँ इसके फूल बहुत ज़्यादा खिले होते हैं। अगर आप बिगनर हो गार्डनिंग में, अगर आपको हार्डी प्लांट चाहिए तो Moss Rose या फिर 9 o'clock का पौधा है जो आप नर्सरी से भी ले सकते हैं, इसको ज़रूर ऐड करें। ये आपको रोज़ के रोज़ नए नए फूल देगा और ब्राइट कलर्स के साथ आपकी बालकनी बहुत बढ़िया लगेगी, गार्डन आपका बहुत बढ़िया लगेगा। तो आप ज़रूर इसको ग्रो करिए। इसके अलावा दोस्तों अगर, अगर आपका कोई क्वेश्चन है इसके प्लांट के बारे में या फिर कोई और पौधे के बारे में, आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं आपका रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। Thank you for watching and please please do subscribe and ये वीडियो को शेयर एंड लाइक ज़्यादा से ज़्यादा की और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। आपका thank you for watching and please please do subscribe to my channel. Thank you.